हेलो दोस्तों, welcome back Preeti vlog Haldwani. तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोग को Orape patti कल मैंने काटनी सिखाई थी कि कैसे काटी जाती है, आज मैं उसी को स्टिच करना सिखाऊँगी। तो Orape patti को स्टिच करने की अगर हम अच्छे से करेंगे तो हमारे जो गले में पट्टियां होती हैं वो भी अच्छी अच्छे से बनती है और जो पाइपिंग आती है वो भी अच्छी हो जाती है। अगर हम पाइपिंग ना दें, अंदर को फोल्ड कर लें पट्टी, तो उसमें भी फिनिशिंग आती है। तो ये देखिए दोस्तों, ये है छोटा छोटा साइड और ये है बड़ा साइड। तो हमें क्या करना होता है, जो ये बड़ा साइड है इसी के अपोजिट हमें बड़ा साइड लगाना होता है। इसको इसको हम इस तरह से उल्टा कर लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से चढ़ा देंगे। इसको इस तरह से चढ़ा देंगे और फिर स्टिच करके मैं आप लोग को दिखाती हूँ। दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लेंथी नहीं होगा, बहुत शॉर्ट वीडियो है, तो आप लोग इसको पूरा वॉच करना। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से इसे लगाया जाता है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से इसे स्टिच किया जाता है। ये देखिए दोस्तों, मैंने कहा था ना, जिस साइड लंबी साइड जो कोना है उसके अपोजिट साइड हमें बड़े कोने को रखना होता है। अब हम इसे, हमने स्टिच कर लिया है, अब हम इसे स्ट्रेट करेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। तो ये हमारी एक स्ट्रेट पट्टी बनके रेडी हो चुकी है और ये Orape भी है साथ ही साथ। तो दोस्तों, इसी तरह मैं एक बार और आप लोग को समझा देती हूँ। जो ये कोना है ये तिरछा कटा हुआ है, तो जो तिरछा कटा हुआ है ये कोना है और इस वाली पट्टी का हमें उल्टा भाग लेना है, उल्टा कर लेना है कपड़े को। और ये कोना है तो इस कोने को हमें यहाँ पे डालना है इस तरह से। इस तरह से हम करेंगे तो हमारी Orape patti स्ट्रेट हो जाएगी। और सिल, सिलने के बाद हमें लास्ट में एक्स्ट्रा कपड़ा जो होता है, एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है और उसे मशीन के नीचे दबा लेना है। इससे क्या होगा, हमारा धागा बार बार नहीं टूटेगा। ये देखिए, ये कपड़ा हमारा यहीं पर टिका हुआ है। तो मैं आपको दिखाती हूँ ये वाली Orape patti. तो ये देखिए दोस्तों, ये Orape patti कुछ इस तरह बनके रेडी हुई है। अब मैं आपको गले में पट्टी लगाना सिखाती हूँ। तो दोस्तों, Orape patti को किस तरह से सिला जाता है ये तो मैंने आप लोग को इस वीडियो में दिखा दिया। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को Orape patti को गले पे कैसे स्टिच किया जाता है, कैसे गले पे लगाई जाती है, वो नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। तो दोस्तों, होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।